नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे भाई igor stimac ने रिसेंटली एक स्टेटमेंट दिया था कि इंडिया की अगर अंडर 19 एंड अंडर 23 टीम रेगुलरली एशियन कप नहीं खेलती है तो कैसे आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आपकी जो सीनियर फर्स्ट टीम है वो यहाँ पे कुछ अच्छा कर पाएगी। और दूसरा जो isl क्लब्स के ऊपर उन्होंने ब्लेम डाला था, तो उसके रिस्पॉन्स में यहाँ पे जो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड के हेड कोच है Pedro Benali साहब, उन्होंने बोला है कि उसके लिए भाई यहाँ पे नेशनल टीम के हेड कोच को आके यहाँ पे मैचेस देखने पड़ेंगे, यंगस्टर को देखना पड़ेगा एंड फिर कॉमेंट करने चाहिए। बाहर से सिर्फ दूर बैठ के कमेंट करने से कोई फायदा नहीं है। उन्होंने बोला कि पांच साल में आपने कितने यंगस्टर को मौका दिया और आप सेम टू सेम प्लेयर यहाँ पे सिलेक्ट करते जा रहे हो और आप ब्लेम यहाँ पे isl कोचेस के ऊपर डाल रहे हो। उन्होंने बोला हमने तो कभी यहाँ पे नेशनल टीम के परफॉर्मेंस के ऊपर और नेशनल टीम के कोच के ऊपर क्वेश्चन नहीं किया, तो आप हमारे ऊपर कैसे क्वेश्चन रेस कर रहे हो। और उन्होंने बोला कि आपको हमारे साथ आके यहाँ पे एक रिजर्व टीम बनाइए, यंगस्टर को मौका दीजिए। एंड काफी सारे उन्होंने बोला कि नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड के यंगस्टर है या फिर बाकी क्लब्स के यंगस्टर है, they deserve to be in the national team, तो उसको तो आप चांस नहीं दे रहे हो। तो I think कहीं ना कहीं उन्होंने जो बात रखी है वो I think सही है, क्योंकि आपको देखिए सब हर कोई को ब्लेम करना है और अपना जो फेलियर है वो बताना नहीं है। That's not the right way to you can say कि put it out, to be honest. So let me know guys, what do you think about this Pedro Benali's response to Igor Stimac comment on all of that. उसके बाद यहाँ पे बात करनी है aiff के बारे में, क्योंकि there are a lot of mess currently behind the scene यहाँ पे aiff में चल रही है। एंड uh, उसमें यहाँ पे टेंथ ऑफ मार्च को aiff की जो एनुअल जनरल मीटिंग है वो यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश में होगी, जब यहाँ पे संतोष ट्रॉफी चल रहा होगा उसी के साथ। एंड वहाँ पे uh, काफ़ी सारे यहाँ पे इंटरेस्टिंग डिसीजन में भी हमें देखने को मिल सकते हैं। एंड सभी स्टेट एफएस को यहाँ पे प्रपोजल uh, भेजा जा चुका है कि आपके जो सजेशन हो यहाँ पे aiff को रखे जाए। एंड uh, दूसरी साइड यहाँ पे जो आंध्र प्रदेश के फॉर्मर uh, क्या बोलते हैं कि प्रेसिडेंट थे गोपाल कृष्ण कोसाराजू, अगेन उन्होंने यहाँ पे सभी जो एक्सको मेंबर है aiff को उनको एक डिटेल यहाँ पे ईमेल लिखा है और जिसमें उन्होंने Kalyan Chaubey एंड जो हमारे ट्रेजरर है कीपा अजय, उन दोनों का यहाँ पे resignation मांगा है। और सारे जो रिसेंटली इवेंट्स हुए हैं, चाहे वो aiff लीगल हेड का बातें रखना हो, जिस तरह से सैलरी पे करना हो, सारी जो डील्स हुई है आई लीग की ब्रॉडकास्टिंग डील, इंडिगो की डील, बाकी जो यहाँ पे फाइनेंशियल जिस तरह से कृपा अजय के ऊपर पर्सनल फंड यूज़ करने का और या Kalyan Chaubey के ऊपर पर्सनल फंड यूज करने का, सारी डिटेल चीज़ उन्होंने इस मेल में यहाँ पे एक्सको को मेंबर को लिखी है। और उन्होंने बोला है कि उनका तुरंत से तुरंत यहाँ पे resignation यहाँ पे एक्सको मेंबर की ओर से मांगा जाना चाहिए। तो there is a completely you can say कि AIFF busy in their own battle की जहाँ पे एक दूसरे की लड़ाई में वो अभी लगे पड़े हैं। दूसरी साइड एक यहाँ पे heart breaking news to be honest, यहाँ पे Tanay Apte जो कि करंटली श्रीनिधि डेक्कन के मीडिया हेड थे and he is also work in the as a journalist in the Indian football in last one decade, उन्होंने यहाँ पे भी कल एक सोशल मीडिया पे पोस्ट डाल के यहाँ पे बोला है कि I am quitting Indian football because the things which going into the Indian football is is not you can say कि पॉजिटिव और you can say कि motivating to change something in Indian football. And वहाँ पे उन्होंने काफ़ी ब्यूटीफुली जो एक कोर लेवल प्रॉब्लम है indian football में कि जो जनरली फैंस को पता नहीं होता, जिस तरह से मीडिया को किस तरह से हैंडल किया जा रहा है फ्रॉम एफएसडीएल, किस तरह से यहाँ पे aiff आई, आई लीग क्लबों को यहाँ पे उतना ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं देता, उनको यहाँ पे जिस तरह से क्या बोलते हैं कि उनके लोग हैं या फिर उनको जिस तरह से वो हैंडल करते हैं, isl में क्या क्या दिक्कतें हैं, स्टेट अफेयर्स में क्या क्या प्रॉब्लम्स है, ये सारी चीज़ों को उन्होंने यहाँ पे सोशल मीडिया के थ्रू रखा है एंड जो ग्राउंड रियलिटी है उसको यहाँ पे परफेक्टली उन्होंने बताया है। तो this is the actual situation of the Indian football to be honest. And सच में जो भी यहाँ पे अगर आप किसी से भी जो indian football में उस लेवल पे काम कर रहा है, आप उन किसी से भी पूछोगे तो उन सबका अभी भी कहना है कि Indian football is is not moving है टू बी ऑनेस्ट। आपको चाहे बाहर से कितना भी वो क्या बोलते हैं कि तामझाम देखने को मिले कि ये हो रहा है वो हो रहा है, बट एक्चुअल में अगर आप देखोगे कि जिस तरह से आपके कंपटीशन ऑर्गेनाइज हो रहे हैं, जिस तरह से सारी चीज़ें हो रही है, वो उतने आपको फेयर मैनर में या फिर जिस तरह से होने चाहिए प्रोफेशनल वे में उस तरह से नहीं होते हैं टू बी ऑनेस्ट। तो there is a lot of you can say कि मैस रोटन रोटन सिस्टम बन चुका है indian football ecosystem. एंड उसमें ये जो बैक टू बैक यहाँ पे क्या बोलते हैं कि सेम ही पीपल यहाँ पे चेंज, चाहे वो कोचिंग लेवल पे देख लीजिए, चाहे एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे देख लीजिए कि सेम ही पीपल यहाँ पे आ रहे हैं and they are you can say कि coming for only their personal gain and nothing, uh, their, their their vision is completely different. If you see, FSDL has totally different vision, uh, AIFF has totally different vision, coach, everyone is, is working for themselves rather than a common goal of a betterment of Indian football, and that is the sad reality. I think uh, इस तरह के जो ह्यूमन रिसोर्सेज है कि जो एक्चुअल में अच्छा काम कर रहे हैं, कुछ पाँच परसेंट भी लोग अच्छा काम कर रहे हैं, वो इसी होप में यहाँ पे कुछ टाइम पे के लिए काम करते हैं चार पाँच साल, एंड उसके बाद वो भी यहाँ पे क्या बोलते हैं कि होप लूज कर जाते हैं and they leaves again, another five percent comes and they goes. तो I think uh, इसी तरह से indian football अभी तक चलता आया है एंड आगे भी इसी डायरेक्शन में अभी तो जाते हुए दिख रहा है। अभी कोई radical changes I think to be honest दिख नहीं रहे हैं। सो ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखना I think uh, हमारी ओर से as a fan I think हमारे लिए वो यहाँ पे क्या बोलते हैं कि एक दुखदाई टाइम होगा। तो उससे अच्छा है कि जस्ट इसको एंजॉय कीजिए, simple as that, rather than you can say कि ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मेरी इस हिसाब से नहीं रखना चाहिए to be honest. That's my personal advice anyone who is watching Indian football to be honest. उसके बाद अब बात करनी है यहाँ पे भाई, आज है एक इंटरेस्टिंग मैच एंड वो है यहाँ पे afc asian cup का final, Jordan versus Qatar. And uh, जिस तरह से इस afc asian cup रहा है, चाहे इंडियन टीम के लिए भले ही क्या बोलते हैं कि वन ऑफ द वर्स्ट रहा हो, लेकिन overall as a tournament it was a successful tournament. And जिस तरह से मैचेस हुए हैं एंड दोनों ही टीम की जर्नी अगर आप Jordan की देखें तो I think जिस तरह से उन्होंने पूरा throughout the AFC Asian cup performance दिया है, कंप्लीटली मतलब क्या बोलते हैं इंस्पायरिंग जर्नी। एंड आज I think definitely they are you can say कि going as underdog again because Qatar playing at their home with the crowd support and यहाँ पे Akram Afif, Haydos and Almoez Ali all are in top form, so it is not going to be easy for Jordan at all. But उन्होंने ये साउथ कोरिया के सामने भी सेम चीज़ थी, वहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा क्या बोलते हैं कि उनसे तगड़ी टीम थी एंड वहाँ पे उन्होंने जिस तरह की परफॉर्मेंस पुटअप की थी, तो I think definitely there will be you can say कि interesting final we can expect and let hope so कि ये जो afc asian cup का एंड है वो भी इस तरह से धमाकेदार तरीके से हो। Personally I want to see Jordan win this you can say कि AFC Asian Cup to you can say कि see that underdog story to become a finally achieve the goal. But I think Qatar is the favourite for this final and I am seeing maybe might be they are winning the back to back AFC Asian Cup and uh, create a history. So let, let me know guys what's your prediction about this uh, final of AFC Asian Cup and uh, do join for a watch along at uh, tonight uh, 8:30 p.m.
उसके बाद isl की बात करते हैं। isl में कल इंटरेस्टिंग मैच यहाँ पे जो टाइटल रेस है उसमें देखने को मिला हमें Odisha FC versus FC Goa 1-1 का fair result I would say, and first goal from Roy Krishna, but second goal जो यहाँ पे इक्वलाइजर बेसिकली यहाँ पे आया from the Jay Gupta, that was a screamer. I think one of the best goal from Indian player in this season. आप जिस तरह से पार्थिव ने स्टार्टिंग में मारा था और ये जो गोल है I think definitely in top 5 goal in the in the ISL this season, and this is shows की there is a quality in youngster if they given a chance. And I think जिस तरह की सीजन यहाँ पे जय गुप्ता के लिए जा रही है, I think definitely इसी तरह से अगर उन्होंने उनका फॉर्म कंटिन्यू रखा, he will be soon I think seen in the national team. But overall a very good match in terms of the tactical wise. I think Manolo Marquez set it up perfectly his team to not give too many chances to Odisha FC. And Odisha FC के लिए भी देखिए अगर आप देखिए लास्ट 7 डेज में they played 3 back to back matches, तो I think in that sense उनके लिए भी एक fair result. But I think कहीं ना कहीं एडवांटेज यहाँ पे fc goa के साथ है क्योंकि उन्होंने इस मैच के साथ यहाँ पे ज़्यादा पॉइंट लूज नहीं किए हैं and they are still 3 matches less played to compare to Odisha FC. So title race will be still alive. Otherwise अगर यहाँ पे Odisha FC 3 पॉइंट लेती तो थोड़ा सा वो जो गैप है वो वाइड ओपन हो जाता और बाकी टीमों के लिए कैचअप करने के लिए मुश्किल हो जाता। आज के मैच की बात करें तो आज यहाँ पे डबल हेडर है। पहला है North East United versus East Bengal. Definitely East Bengal looking favourites because जिस तरह की उनकी परफॉर्मेंस सुपर कप में रही और लास्ट डर्बी में भी यहाँ पे जिस तरह से उन्होंने खेला तो they are favourites. But I think Pedro Benali ने बोला है कि I think North East United can surprise this East Bengal side with the defensive performance. And I think जो उन्होंने भी एडिशन किए हैं यहाँ पे क्या बोलते हैं विंटर ट्रांसफर विंडो में, that are the interesting addition. And home पे खेल रहे हैं एंड आई थिंक उन्होंने फैंस को बोला है कि आइए हमें सपोर्ट कीजिए and we will definitely put up a result. So I think it will be a close fight and जो सिक्स पोजीशन की रेस है और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन सकती है। So I might say you can say कि draw, but I think East Bengal is little bit favourite for this match. दूसरा मैच है यहाँ पे Mohun Bagan super giant versus Hyderabad FC, जहाँ पे obviously Mohun Bagan are the favourites. After that you can say कि last minute draw for from the East Bengal in the derby, but I think Hyderabad FC के पास यंगस्टर है and they can surprise anyone. And वो हमने पास्ट के कुछ मैचेस में देखा भी है। सुपर कप में भी mohun bagan के सामने उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस पुटअप किया था, बट आई थिंक जिस तरह की इंडिविजुअल क्वालिटी इस mohun bagan के पास है, definitely they are the favourites. No doubt they are missing couple of players, their key players in defence particularly, but uh, still I feel they are the favorites. So that's it from my side guys uh, regarding today's Indian football news. I hope कि आपको पसंद आया होगा। Keep supporting Indian football. Don't forget to like and subscribe Curious Harry. जय हिंद, जय भारत।